Hello learners, my name is Vivek Sharma and I am physics educator at Unacademy offline center Indore. Uh, मैं आपको आज एक कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ। हम लोग जनरली देखते हैं कि uh, घर में या कहीं ऑफिस वगैरह में जो ग्लास पैन लगे होते हैं विंडो में या जो बड़े ग्लास लगे होते हैं विंडोज़ में, उसमें हम देखते हैं कि uh, दिन के समय तो वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, बाहर की चीज़ें हमें दिखाई देती है, लेकिन रात के समय हमें अपनी इमेज दिखाई देने लगती है, वो मिरर की तरह एक्ट करने लगता है। और इसके ठीक उल्टा अगर कोई बाहर कोई व्यक्ति है और वो अगर देखता है अंदर की तरफ तो दिन में उसको उसकी इमेज दिखाई देती है, मिरर की तरह एक्ट करेगा, और रात में जो है वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा ग्लास उसके लिए। तो इसका क्या कारण है? तो देखो, इसको पहले मैं डेमोस्ट्रेट मैंने किया, एक वीडियो बनाया मैंने, और तो दिन के समय जो मैंने वीडियो बनाया, आप देख रहे हो कि मैंने अपने ऑफिस के अंदर से ये शूट किया है, तो मुझे पूरी तरह से ग्लास ट्रांसपेरेंट दिख रहा है, बाहर की चीज़ दिखाई दे रही है। और अब सेम पोजीशन पर मैंने अब ये रात में जब वीडियो शूट किया तो आप देख रहे हो कि मुझे मेरी इमेज दिखाई दे रही है, तो पूरी तरह से वो मिरर की तरह एक्ट कर रहा है। अब हम जानेंगे कि इसके पीछे क्या कारण है। तो समझो, इसके पीछे कारण है कि हम लोग पढ़ते हैं कोई भी वेव जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो पार्शियली रिफ्लेक्ट होती है और पार्शियली वो ट्रांसमिट करती है, ठीक है। तो वो रिफ्लेक्टिविटी डिपेंड करती है मटेरियल पे और इंटरफेस पे कि दोनों तरफ किस तरह का मीडियम है, बट कुछ परसेंट जो है वेव वो रिफ्लेक्ट होता है और कुछ परसेंट ट्रांसमिट करता है, ठीक है ना। अब मान लो कि जो ग्लास है, सपोज ग्लास की रिफ्लेक्टिविटी 40% है, वैसे वो वेरी करेगी, मान लेते हैं 40% रिफ्लेक्टिविटी, ठीक है ना। तो अब दिन और रात के समय दोनों सिचुएशन हम समझते हैं। तो डे टाइम में डेफिनेटली हमने दिन में लाइट अंदर की नहीं जलाई है, बाहर तो सनलाइट है तो बहुत इंटेंस लाइट है, तो मान लेते हैं कि बाहर का जो लाइट है वो 100 यूनिट है और अंदर का लाइट इस वक्त 10 यूनिट है, ठीक है ना। तो बाहर का लाइट और अंदर का लाइट दोनों को कंपेयर करें तो समझो अंदर की लाइट की अगर मैं बात करूंगा तो 10 यूनिट लाइट इस तरफ से गया, रिफ्लेक्टिविटी अगर 40% है तो 40% लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा 4 यूनिट, और बाकी 60% ट्रांसमिट होकर दूसरी तरफ चला जाएगा, समझ रहे हो ना। तो उसको 4 यूनिट गया और उस तरफ गया 6 यूनिट, उधर का लाइट मैंने 100 यूनिट ले लिया, तो यहां से 100 यूनिट लाइट आ रहा है, क्या होगा 100 यूनिट का बोलो, 40% रिफ्लेक्ट हुआ तो इसका 40% मतलब 40 और 60 यूनिट अंदर आ गया। अब जो अंदर ऑब्जर्वर है आप देख सकते हो उसको दो तरह के लाइट दिखा रहे हैं, एक तो अंदर का लाइट जो रिफ्लेक्ट हुआ दैट इज 4 यूनिट का, और एक बाहर का लाइट जो ट्रांसमिट होकर अंदर की तरफ आया दैट इज 60 यूनिट का। डेफिनेटली बाहर का लाइट ज़्यादा इंटेंस है, तो अभी भी उसका रिफ्लेक्शन हो रहा है, अभी भी उसकी पार्शियली उसको हल्की सी इमेज दिखाई देगी, लेकिन ज़्यादा इंटेंस लाइट बाहर का है तो अभी बाहर की चीज़ें दिखाई देगी, तो उसके लिए एक तरह से ग्लास क्या है, ट्रांसपेरेंट है। बट डे टाइम में बाहर के लिए जस्ट अपोजिट है। इस वक्त बाहर का लाइट का रिफ्लेक्शन हुआ 40 यूनिट और अंदर से जो छन के आ रहा लाइट ट्रांसमिट होके वो 6 यूनिट है। अब इस ऑब्जर्वर को दो तरह के लाइट दिखाई दे रहे हैं, एक तो ये 40 यूनिट का और एक है ये 6 यूनिट का। डेफिनेटली 40 यूनिट ज़्यादा इंटेंस है तो बाहर के लाइट का रिफ्लेक्शन ज़्यादा दिखेगा, तो बाहर के लिए इस वक्त ये ग्लास मिरर की तरह एक्ट करेगा, ठीक है ना। लेकिन रात में सिचुएशन ठीक अपोजिट हो जाएगी। रात में क्या होगा भाई, रात में तो अंधेरा होगा बाहर की तरफ, तो दिन में आ, तो सनलाइट था, रात में अंधेरा हो गया या बाकी जो स्ट्रीट लाइट भी उसकी इंटेंसिटी कम है, अंदर तो हम ट्यूबलाइट या कोई भी और लाइट लगाएंगे आर्टिफिशियल, तो अब अंदर इंटेंस लाइट हो गया। मान लेते हैं कंपैरिजन के लिए यहाँ 100 यूनिट है और बाहर है 10 यूनिट। अब सेम चीज आप कर सकते हो, ये लाइट गया, इसका रिफ्लेक्शन हुआ कितना, 40 यूनिट, 60 यूनिट बाहर चला गया, सही है। और बाहर का जो लाइट है 10 यूनिट वो आएगा, उसका रिफ्लेक्शन हुआ 4 यूनिट, 6 यूनिट अंदर आ गया। अब अंदर वाले को दो लाइट दिखेंगे, 40 और 6 वाला, 40 वाला इंटेंस है तो 40 कौन सा है, उसका रिफ्लेक्शन है, तो उसका जो रिफ्लेक्शन है वो इंटेंस दिखाई देगा, मतलब वो उसकी मिरर की तरह एक्ट करेगा, जो वीडियो में मैंने दिखाया था, मेरी खुद की इमेज दिखाई दे रही थी। तो ये 40 यूनिट का लाइट था। अब बाहर की बात करें तो उसको भी दो लाइट दिखा दे रहे हैं, ट्रांसमिटेड लाइट है 60 यूनिट का और रिफ्लेक्टेड वाला है 4 यूनिट का। तो डेफिनेटली ट्रांसमिटेड लाइट ज़्यादा इंटेंस है, तो रात में बाहर वाले को सब कुछ दिखाई देगा, ठीक है ना, जो इनसाइड है। तो डेफिनेटली रात में शेड्स लगाना ज़रूरी है, क्योंकि रात में तो वो जो ग्लास है वो बाहर के लिए मिरर की तरह एक्ट नहीं कर रहा है, वो पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट है, समझ रहे हो ना। अब इसमें मटेरियल पे डिपेंड करता है, कई बार रिफ्लेक्टिविटी हम बढ़ा भी देते हैं ग्लास की अगर हमें ज़्यादा रिफ्लेक्शन चाहिए, और कई बार डिपेंड करता है मटेरियल के अकॉर्डिंग रिफ्लेक्टिविटी कम भी होती है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें किसी का डाउट हो सकता है कि यदि दोनों तरफ एक जैसा इंटेंसिटी का लाइट हुआ तो क्या होगा। तो डेफिनेटली आप देख सकते हो कि अगर मैं एक जैसा लाइट लूँ दोनों तरफ, सपोज 100 यूनिट दोनों तरफ हो गया, तो दोनों तरफ एक जैसा रिफ्लेक्शन होगा। अब वो अगेन रिफ्लेक्टिविटी पे डिपेंड करेगा उसकी कितनी है। अगर रिफ्लेक्टिविटी सपोज यही मैं केस लूँ तो क्या हो जाएगा बताओ जरा, नाइट और डे का। जैसे मैं डे की बात करूँ तो इस केस में 100 यूनिट लाइट यहाँ से आ रहा है, 40 हो गया रिफ्लेक्ट और 60 चला गया बाहर। बाहर से भी 100 आ रहा है, 40 हो गया रिफ्लेक्ट और 60 आ गया अंदर। तो अंदर दो लाइट आ रहे हैं, 40 और 60, तो 60 अभी भी इंटेंस है, तो दिन में अभी भी उसको बाहर की चीज़ें ज़्यादा इंटेंस की दिखाई देगी। लेकिन अब 40 और 60 में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, तो अंदर का रिफ्लेक्शन भी दिखाई देगा। अब थोड़ी थोड़ी उसको अपनी इमेज भी दिखने लगेगी और बाहर का भी पार्शियली दिखने लगेगा। तो एक तरह से ये बीच वाली सिचुएशन हो गई, ठीक है ना। तो लाइट की इंटेंसिटी वेरी करके हम लोग ये एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं और इसको डेमोस्ट्रेट भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं।
तो इसी तरह के और भी फैक्ट्स हम लोग जानेंगे कि हम कैसे उसको फिजिक्स के कॉन्सेप्ट से एक्सप्लेन कर सकते हैं और जो भी day to day life में हमारे आसपास घट रहा है वो फिजिक्स से हम जोड़ने की कोशिश करेंगे। आप इस चैनल के साथ बने रहिए। Thank you.